Good afternoon students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बक्सर के युद्ध के कारणों और परिणामों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने बक्सर के का युद्ध कब लड़ा गया और किस किस के बीच में लड़ा गया, इन सब बातों के बारे में अर्थात बक्सर के युद्ध की जो बे, बेसिक सी जानकारी है वो हमने आपको पढ़ाई थी। और इससे पहले हमने प्लासी का युद्ध भी आप लोगों को पढ़ा दिया है। तो देखिएगा आप, यदि आप लोग वीडियोस को सीक्वेंस से देखेंगे तो आपकी इतिहास विषय से संबंधित जो भी तैयारी है, जो भी एग्जाम्स आप देते हैं, उनकी अच्छे से तैयारी हो जाएगी, ठीक है। तो देखिएगा बक्सर का युद्ध के कारण एवं परिणाम। तो ये तो आप सबको पता है कि भाई बक्सर का युद्ध है वह है बंगाल के नवाब मीर कासिम और अंग्रेज़ों के बीच लड़ा जाता है और इसमें मीर कासिम की हार होती है और ये मतलब कि जो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में ये युद्ध लड़ा जाता है, ठीक है। तो देखिएगा बक्सर का युद्ध के कारण एवं परिणाम। बक्सर का युद्ध के कारण तो मीर कासिम के आर्थिक एवं प्रशासनिक सुधार, ठीक है। तो मैंने आपको मतलब पहले वाले वीडियो में भी बताया था कि मतलब जो ये लोग हैं प्लासी के युद्ध में भी ऐसा ही करते हैं। प्लासी के युद्ध में ये मीर जाफर को हरा देते हैं और फिर ये सॉरी ये उसको शुजाउद्दौला को हरा देते हैं और फिर मीर जाफर को शासक बनाते हैं और उसके बाद ये लोग उसको मतलब मीर जाफर जैसे जैसे मतलब उसकी वह कमज़ोर होता जाता है तो फिर ये लोग क्या करते हैं, जो अंग्रेज़ लोग हैं ये क्या करते हैं कि मीर जाफर को पद से मतलब हटा देते हैं और उसको पेंशन पंद्रह हज़ार रुपये की पेंशन दे के, मासिक पेंशन दे के और फिर ये मतलब मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाते हैं सत्रह सौ साठ ईस्वी में, ठीक है। अब क्या है कि जो मीर कासिम है यह है मतलब मीर कासिम है ये एक योग्य प्रशासक था। तो आ, मतलब योग्य प्रशासक जो भी होगा वह अपने प्रशासन को भी अच्छे से देखेगा। तो मतलब जो मीर कासिम है इसने बंगाल की गद्दी पर बैठते ही आर्थिक और प्रशासनिक क्षेत्र में अनेक सुधार किए और इसने अनेक जमींदारों से पिछला बकाया भी धन वसूल किया और विद्रोही जमींदारों का दमन कर दिया। इसने भ्रष्ट अधिकारियों को दंडित किया और मतलब थोड़े समय में ही कंपनी का बहुत सा ऋण भी इसने चुका दिया और मीर कासिम ने राजस्व विभाग का भी पुनर्गठन किया और इस राजस्व विभाग में इसने ईमानदार और योग्य व्यक्तियों को नियुक्त किया। सरकारी खर्चे में भी कमी करी और सरकारी खर्चे में कमी करने के लिए इसने बहुत से कर्मचारियों को नौकरी से हटा दिया। और इस प्रकार से जो मीर कासिम है इसने मतलब कई सुधार किए थे और ये एक स्वतंत्र प्रवृत्ति का व्यक्ति था, ये अंग्रेज़ों के तलवे नहीं चाटना चाहता था और इसने अपने इन सब कार्यों को करके इसने अपनी प्रशासनिक योग्यता का भी परिचय दिया। अंग्रेज वो मीर कासिम के स्वतंत्र आचरण को सहन नहीं कर सकते थे और वो मीर कासिम को संदेह की दृष्टि से देखने लगे। इस कारण मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच मन बीच है वह है मनमुटाव बढ़ गया था, ठीक है। और इसी बीच क्या होती है कि 1760 ईस्वी की संधि होती है। तो मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच 1760 ईस्वी में एक संधि हुई थी और उसकी शर्तें भी अस्पष्ट थी। मीर कासिम को की मान्यता थी कि धन और उपहार देखकर उसे स्वतंत्रतापूर्वक शासन करने का अधिकार प्रदान किया गया है, अतः उसने नवाब बनते ही स्वतंत्रतापूर्वक आचरण करना शुरू कर दिया। दूसरी ओर अंग्रेजों की यह मान्यता थी कि मीर कासिम अंग्रेजों की इच्छा अनुसार उन्हें धन, उपहार आदि देता रहेगा तथा वह उनके हाथों में कठपुतली बनकर रहेगा। परंतु जब अंग्रेजों को यह महसूस हुआ कि मीर कासिम अंग्रेजों के इशारों पर नाचने के लिए तैयार नहीं है और वह अपनी महत्वाकांक्षाओं को की पूर्ति करने में लगा हुआ है, तो अंग्रेजों ने मीर कासिम का विरोध करना शुरू कर दिया, ठीक है। और अगला पॉइंट आता है सैन्य संगठन को सुदृढ़ सुदृढ़ करना। तो मीर कासिम ने अंग्रेजों के चंगुल से स्वतंत्र होने और राज्य में शांति और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सैन्य संगठन को सुदृढ़ करने का निश्चय कर लिया। उसने अपने सैनिकों की संख्या में वृद्धि की और उन्हें यूरोपीय पद्धति पर प्रशिक्षित भी किया। सैनिकों को आधुनिक अस्त्र शस्त्रों से सुजित सुसज्जित किया और मीर कासिम की जो सैनिक सैनिक जो तैयारियां वो देखकर अंग्रेज बौखला उठे, चिंतित हो गए और उन्होंने भी मीर कासिम की शक्ति का दमन करने का निश्चय कर लिया। और फिर अगला पॉइंट आता है राजधानी परिवर्तन। तो मीर कासिम के समय बंगाल की जो राजधानी है वह मुर्शिदाबाद थी, जहाँ अंग्रेजों का प्रभाव बहुत अधिक बढ़ गया था। तो अंग्रेजों के कुचक्रों और षड्यंत्रों से बचने के लिए मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद की बजाय मुंगेर को अपनी राजधानी बनाया, ठीक है। और मुंगेर की जो सुदृढ़ किलेबंदी भी मतलब इसने मीर कासिम ने करवाई और यहाँ पर मतलब कई शक्तिशाली सैनिक भी नियुक्त किए गए। उसने मुंगेर में बारूद बनाने और जैसे कि तोपखाना आदि बनाने का, तोपें आदि बनाने का कारखाना भी स्थापित किया। इससे अंग्रेजों का संदेह और बढ़ गया और वे मीर कासिम की स्वतंत्र प्रवृत्ति को नियंत्रित करने का प्रयत्न करने लगे, जिसके फलस्वरूप बक्सर का युद्ध होता है, ठीक है। फिर अगला पॉइंट आता है प्लासी की पराजय का बदला लेना। तो मीर कासिम है वह महत्वाकांक्षी और स्वाभिमानी व्यक्ति था। वह वह प्लासी की पराजय से बड़ा दुखी था और अंग्रेजों को पराजित करके प्लासी की पराजय का बदला लेना चाहता था, जिस कारण दोनों में आ, मतलब कि आपकी ये बक्सर का युद्ध होता है। अगला पॉइंट है अंग्रेजों द्वारा मुगल सम्राट को प्रोत्साहन देना। सत्रह सौ इकसठ में मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय ने अंग्रेजों से मांग की कि वे उसे दिल्ली के सिंहासन पर बिठाने में सहायता करें। अंग्रेजों ने उसे पटना आमंत्रित किया और उसका भव्य स्वागत किया। अंग्रेजों ने मीर कासिम पर दबाव डाला कि शाह आलम को मुगल सम्राट स्वीकार करे तथा उसे 12 लाख रुपए नजराने के रूप में दे। विवश होकर मीर कासिम को अंग्रेजों की ये बातें स्वीकार करनी पड़ी। अंग्रेजों की इस नीति से मीर कासिम को ये भय हुआ कि कहीं उस उससे बंगाल, बिहार और उड़ीसा की सूबेदारी न छीन ली जाए। अतः इस घटना से भी अंग्रेजों और मीर कासिम के बीच में मनमुटाव बढ़ जाता है। हिंदू जो जमींदार थे इनका दमन। तो देखिए कि जो प्लासी का युद्ध था उसमें अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति का आ, मतलब पालन किया था और अब भी वो यही मतलब इसी नीति का अनुसरण कर रहे थे। वे हिंदू जमींदारों को मीर कासिम के विरुद्ध भड़का रहे थे। बिहार का डिप्टी गवर्नर राम नारायण अंग्रेजों का प्रबल समर्थक था। मीर कासिम ने उसे गबन के आरोप में बंदी बना लिया और उसे मृत्युदंड दिया। इस घटना से अंग्रेजों और मीर कासिम के बीच में शत्रुता और भी बढ़ गई थी। अब अगला पॉइंट आता है व्यापारिक सुविधाओं का दुरुपयोग। तो देखिएगा, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में मुगल सम्राट फर्रुखसियर ने तीन हजार रुपये वार्षिक कर के बदले में अंग्रेजी कंपनी को बंगाल में बिना चुंगी दिए व्यापार करने का अधिकार दे दिया था। परंतु कंपनी के जो अधिकारी थे वे इस अधिकार का दुरुपयोग कर रहे थे। वे एक विशेष कमीशन लेकर अपने आ, मतलब दस्तक अर्थात दस्तक क्या था, एक अनुमति पत्र था, उसे भारतीय व्यापारियों को बेच देते थे, जिससे बंगाल के राजकोष को हानि होती थी। क्योंकि वो क्या करते थे कि भारतीयों को वो अपना अनुमति पत्र है जो इसने फर्रुख फर्रुखसियर ने अंग्रेजों को दिया था, वो मतलब जो व्यापारी लोग थे वो ले लेते थे और बिना मतलब चुंगी के अर्थात बिना करके व्यापार करके वो व्यापार करने लगे। इससे क्या हुआ कि राज राजकोष में कर नहीं आया और बंगाल का राजकोष वह है खाली हो गया था। इसके अलावा कंपनी के अधिकारी और कर्मचारी थे वे अपने निजी व्यापार में भी जो अनुमति पत्र था, दस्ता जो दस्तक था, उसका प्रयोग करते थे। इस प्रकार दस्तकों के दुरुपयोग के कारण राज्य को बहुत हानि हो रही थी और इस पर मीर कासिम ने कंपनी से आग्रह किया कि इस अधिनियम, इस अनियमित व्यापार को बंद कर दिया जाए। ठीक है। और फिर लास्ट में क्या होता है कि गवर्नर वेंसीटार्ट ने मुंगेर पहुंचकर मीर कासिम से भेंट की और उसके साथ एक समझौता किया। इस समझौते के अनुसार ये तय किया गया कि अंग्रेजी कंपनी अपने सामान पर 9 प्रतिशत शुल्क देगी तथा भारतीय व्यापारी अपने सामान पर 25 प्रतिशत से 30 प्रतिशत तक शुल्क देंगे। परंतु जो अंग्रेजी कंपनी है उसने इस समझौते का पालन नहीं किया। इस कारण अंग्रेजों और मीर कासिम के बीच में कटुता है वो और ज़्यादा बढ़ गई थी। अगला पॉइंट आता है भारतीय व्यापारियों को निःशुल्क व्यापार करने की सुविधा देना। तो जब अंग्रेजी कंपनी ने व्यापारिक सुविधाओं का दुरुपयोग करना जारी रखा तो मार्च सत्रह सौ तिरसठ में मीर कासिम ने भारतीय व्यापारियों को भी अंग्रेजों के समान निःशुल्क व्यापार करने की अनुमति दे दी। मीर कासिम की इस कार्रवाई से अंग्रेज बड़े नाराज हुए। क्यों? क्योंकि ये उनका विशेषाधिकार था और अब भारतीयों के लिए भी हो गया तो ये विशेषाधिकार तो समाप्त हो गया। अतः कलकत्ता कौंसिल ने मीर कासिम पर दबाव डाला कि वह अपना आदेश वापस ले ले, परंतु मीर कासिम ने अंग्रेजों के अनुरोध को ठुकरा दिया और बस ठीक है, फिर तो दोनों के बीच युद्ध होना संभावित ही था।
और फिर अगला जो पॉइंट है, मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच संघर्ष। तो देखिएगा सत्रह में अंग्रेजों के एजेंट एलिस ने पटना पर अधिकार कर लिया, परंतु मीर कासिम ने अपनी सेना भेजकर पटना पर पुनः अधिकार कर लिया। एलिस तथा उसके साथी बंदी बना लिए गए। इस पर कंपनी ने जून सत्रह में मेजर एडम्स के नेतृत्व में एक सेना भेजी थी। 19 जुलाई सत्रह को कटवा के निकट मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच युद्ध हुआ। इसमें मीर कासिम को पराजय का मुंह देखना पड़ा। इसके बाद मुर्शिदाबाद, मुंगेर, उदयनाला ऐसे स्थान थे जो जिन पर भी जो मतलब ये इन स्थानों पर मीर कासिम को मतलब पराजित होना पड़ा और वह पटना की ओर भाग जाता है। उसने पटना पहुंचकर 148 अंग्रेज बंदियों का वध कर दिया। यह घटना पटना हत्याकांड के नाम से जानी जाती है। जुलाई सत्रह में कंपनी ने मीर जाफर को पुनः बंगाल का नवाब बना दिया। अपने पराजयों से निराश होकर मीर कासिम अवध के नवाब शुजाउद्दौला के पास चला जाता है। शुजाउद्दौला उन दिनों मुगल सम्राट शाह आलम के साथ इलाहाबाद में ठहरा हुआ था। मीर कासिम के अनुरोध पर शुजाउद्दौला और शाह आलम ने उसे सहायता देना स्वीकार कर लिया था। ठीक है, तो मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच भी मतलब डायरेक्टली संघर्ष होता है और इससे क्या होता है कि युद्ध की जो मतलब घटनाएं हैं वो स्थापित हो जाती हैं। अब देखिएगा बक्सर के युद्ध की क्या क्या घटनाएं थी। तो सत्रह में मीर कासिम, अवध का नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की सम्मिलित सेनाओं ने पटना की ओर प्रस्थान किया। बक्सर के निकट वो पहुंच गए। इस सम्मिलित सेना में चालीस हजार से साठ हजार के लगभग सैनिक थे। दूसरी ओर अंग्रेज सेनापति मेजर मुनरो लगभग आठ हजार सैनिकों को लेकर बक्सर पहुंच पहुंचता है और तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ को दोनों पक्षों में <clears throat> बक्सर का नामक स्थान पर भीषण युद्ध हुआ। अंत में अंग्रेजों की विजय हुई और सम्मिलित सेना की पराजय हुई। इस युद्ध में अंग्रेजों के 825 सैनिक मारे गए, जबकि अवध के नवाब शुजाउद्दौला की सेना के लगभग 2000 सैनिक मारे गए। मीर कासिम युद्ध क्षेत्र से भाग निकला और एक लंबे समय तक इधर उधर भटकता रहा। अंत में सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। शुजाउद्दौला भी भागकर रुहेलखंड चला गया और अंग्रेजों ने उसका पीछा करना जारी रखा। अंत में अप्रैल पैंसठ में अंग्रेजों ने कड़ा के युद्ध में शुजाउद्दौला को बुरी तरह से पराजित कर दिया। विवश होकर शुजाउद्दौला ने अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। ठीक है, ये था आपका बक्सर का युद्ध। अब देखिएगा बक्सर के युद्ध का महत्व और उसके परिणाम क्या निकले। तो सबसे बड़ा जो परिणाम है वह ये निकला कि बंगाल पर अंग्रेजों का प्रभुत्व स्थापित हो गया था। तो आधुनिक भारत के इतिहास में बक्सर के युद्ध का जो महत्व मतलब जो स्थान है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इस युद्ध में अंग्रेजों की निर्णायक विजय भी हुई। और अतः हम कह सकते हैं कि भाई बक्सर का युद्ध है वह प्लासी के युद्ध से भी अधिक महत्वपूर्ण था। यह युद्ध भारत के निर्णायक युद्धों में भी गिना जाता है। बक्सर के युद्ध के परिणामस्वरूप बंगाल पर अंग्रेजों का प्रभुत्व स्थापित हो गया। अब अंग्रेज बंगाल के वास्तविक शासक बन गए। अब बंगाल कानूनी तौर पर अंग्रेजों के अधिकार में आ गया। बंगाल का नवाब केवल अंग्रेजों के हाथों की कठपुतली मात्र था तथा बंगाल के शासन की वास्तविक सत्ता अंग्रेजों के हाथ में थी, अर्थात वो जैसा कहते थे नवाब को वैसा ही करना पड़ता था। अवध के नवाब पर अंग्रेजों का प्रभाव स्थापित हो तो बक्सर के युद्ध के परिणाम स्वरूप अवध के नवाब एवं मुगल सम्राट पर भी अंग्रेजी कंपनी का प्रभाव स्थापित हो गया। सत्रह सौ पैंसठ की इलाहाबाद की संधि के अनुसार अवध के प्रांत पर कंपनी का नियंत्रण हो गया था। और जो इलाहाबाद की संधि है इसकी आ, मतलब संधि संधि की शर्तें हैं, तो जो इलाहाबाद की संधि है इसकी संधि के परिणाम स्वरूप अवध के नवाब शुजाउद्दौला को निम्नलिखित शर्तें स्वीकार करनी पड़ी। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो देखिएगा जो आपकी इलाहाबाद की संधि है इसकी शर्तें क्या क्या थी। अवध के नवाब शुजाउद्दौला से कड़ा और इलाहाबाद के जिले छीन लिए गए तथा ये दोनों जिले मुगल सम्राट को दे दिए गए। अवध का प्रांत शुजाउद्दौला को लौटा दिया गया। शुजाउद्दौला ने अंग्रेजों को युद्ध की क्षतिपूर्ति के लिए 50 लाख रुपए देना स्वीकार कर लिया। नवाब ने कंपनी को अवध में करमुक्त व्यापार करने की सुविधा प्रदान की। अंग्रेजों ने नवाब को सैनिक सहायता देना स्वीकार कर लिया, परंतु उसे ही अंग्रेज सेना का खर्चा वहन करना पड़ा पड़ेगा। ठीक है, डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र का कथन है कि अवध के साथ संघर्ष हमेशा के लिए समाप्त हो गया, क्योंकि इसके बाद अवध के किसी भी नवाब ने अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध करने की हिम्मत नहीं की। बक्सर के युद्ध से अवध पर अंग्रेजों का प्रभाव बढ़ता ही गया। मुगल सम्राट पर कंपनी का प्रभुत्व स्थापित हो गया। और फिर मतलब यह है कि भाई बक्सर के युद्ध के परिणामस्वरूप मुगल सम्राट पर भी कंपनी का प्रभुत्व स्थापित हो गया। अब वह कंपनी का पेंशनर बन गया था। सत्रह सौ पैंसठ की इलाहाबाद की संधि के अनुसार मुगल सम्राट शाह आलम को भी कई संधियां करनी वो संधि करनी पड़ी, जिसमें शाह आलम को कई शर्तें भी स्वीकार करनी पड़ी। अवध के नवाब शुजाउद्दौला से कड़ा और इलाहाबाद के जिलों को लेकर मुगल सम्राट को दे दिए गए। अंग्रेजों ने मुगल सम्राटों को सम्राट को 26 लाख रुपए वार्षिक पेंशन देना स्वीकार कर लिया और मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी भी सौंप दी। दीवानी एक कर होता था और वह अब मुगल सम्राट है उसने अंग्रेजों को दे दिया था।
अब देखिएगा अंग्रेजी जो मतलब कि अंग्रेजी कंपनी है, इसकी शक्ति और प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई। तो बक्सर के युद्ध के परिणामस्वरूप अंग्रेजी कंपनी की शक्ति और प्रतिष्ठा में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती है। बक्सर की वजह से अंग्रेज़ों के लिए उत्तरी भारत में साम्राज्य स्थापित करना अब सरल हो गया था। इस युद्ध के फलस्वरूप केवल बंगाल पर ही नहीं बल्कि अवध के नवाब और मुगल सम्राट पर भी कंपनी का प्रभुत्व स्थापित हो गया। अब ईस्ट इंडिया कंपनी एक अखिल भारतीय शक्ति बन गई थी। अब अंग्रेजों के प्रभाव क्षेत्र का विस्तार बंगाल से दिल्ली तक हो गया था। अर्थात हम कह सकते हैं कि अब भारत में ब्रिटिश शासन की नींव और भी अधिक मजबूत हो गई थी। और अगला पॉइंट आता है अंग्रेजों की सैनिक श्रेष्ठता है वह सिद्ध हुई। तो सैनिक दृष्टि से भी बक्सर का जो युद्ध है ये बड़ा महत्वपूर्ण है। प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों ने छल कपट के बल पर विजय प्राप्त की, लेकिन बक्सर का युद्ध एक पूर्ण सैनिक युद्ध हुआ था। इस युद्ध में अंग्रेजों ने मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की सम्मिलित सेनाओं को बुरी तरह से पराजित किया और अपने युद्ध कौशल और अपनी उत्कृष्ट सैन्य शक्ति का परिचय दिया। और इस युद्ध ने अंग्रेजों की सैनिक श्रेष्ठता सिद्ध कर दी और भारतीय शासकों की सैनिक शक्ति की दुर्बलता भी प्रकट करी। संपूर्ण भारत पर प्रभाव, तो बक्सर के युद्ध का संपूर्ण भारत पर प्रभाव पड़ा और उत्तर भारत के शक्तिशाली सेनाओं पर विजय से अंग्रेजों को राजनीतिक और सैनिक प्रभाव बढ़ाने में मदद मिली। भारत में शक्ति संघर्ष की दिशा में एक नया परिवर्तन हुआ और अंग्रेजों की महत्वाकांक्षाओं में भी वृद्धि हुई। प्लासी के कार्य को पूरा करना, तो बक्सर के युद्ध ने प्लासी के कार्य को पूरा किया। अंग्रेज बंगाल में ब्रिटिश शासन की स्थापना करना चाहते थे। बंगाल में ब्रिटिश शासन स्थापित करने की प्रक्रिया प्लासी के युद्ध से शुरू की थी और इसे मतलब पूरा किया गया बक्सर के युद्ध द्वारा। प्लासी के युद्ध के द्वारा अंग्रेजों ने केवल बंगाल में अपने पांव जमाए थे, परंतु बक्सर के युद्ध ने अंग्रेजों को बंगाल का वास्तविक शासक बना दिया। मुगल सम्राट ने कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी सौंप दी थी, जिसके परिणाम स्वरूप बंगाल पर वैधानिक रूप से अंग्रेजों का अधिकार स्थापित हो गया। अतः हम कह सकते हैं कि अंग्रेजों ने जिस उद्देश्य से प्लासी का युद्ध किया था उसकी पूर्ति वास्तव में बक्सर के युद्ध ने कर दी थी। अतः हम यह कह सकते हैं कि बक्सर के युद्ध ने प्लासी के कार्यों को पूरा किया। और डॉक्टर वी ए स्मिथ का कथन है कि बक्सर की विजय ने जो पूर्णतया निर्णयात्मक थी, प्लासी के कार्य को पूरा कर दिया था। ठीक है, तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने बक्सर के युद्ध के कारणों और परिणामों के बारे में जानकारी प्राप्त की। यदि हमारे वीडियो में आपको कोई भी कमी या फिर कोई भी गलती हो सकती है, कोई भी त्रुटि, तो मतलब आप हमें आप बता सकते हैं और आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।